जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. आज के सेशन में हम NATO और SCO के बारे में जानेंगे और ये देखेंगे कि इनमें से कौन है ताकतवर और इनकी ऑब्जेक्टिव्स और वर्किंग्स क्या-क्या हैं। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हम प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध में वर्ल्ड को यूनिपोलर करने की जो है बड़े देशों के द्वारा एक ज़रूरत की गई थी। 1945 के बाद जब वर्ल्ड वॉर आपका सेकंड हुआ तो अमेरिका उस समय काफ़ी ताकतवर देश था और अमेरिका को काउंटर करने के लिए सोवियत यूनियन आपका उभर कर सामने आया हुआ था। इन दोनों देशों के द्वारा जो है कोल्ड वॉर के एरा में एक नए-नए आपके आयाम को इस्टेब्लिश किया गया, जहां पर अमेरिका ने 1949 के दशक में जो है आपका NATO की स्थापना की और NATO के माध्यम से उन्होंने एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन को बनाया, जिसमें मेनली आपके नॉर्थ अमेरिका साथ ही साथ यूरोपियन नेशंस की कंट्रीज आपकी शामिल हैं। अभी हम रशिया यूक्रेन का युद्ध भी देख रहे हैं, तो उस युद्ध में आपका यूक्रेन के द्वारा ये काफ़ी मांग की जा रही थी कि आप हमको NATO में ज्वाइन करवाइए, लेकिन यूरोप और अमेरिका ने यूक्रेन को NATO की सदस्यता देने से आपका मना कर दिया है। तो इसी प्रकार से अमेरिका के इन्फ्लुएंस में इस NATO की आपकी स्थापना की गई है। वहीं पर Central Asia में अगर हम देखें तो Central Asia का सबसे बड़ा अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है तो वो है आपका SCO, जिसको full form Shanghai Cooperation Organisation है, और वहीं पर NATO का फुल फॉर्म आपका North Atlantic Treaty Organization आता है। NATO में मुख्य जो देश है वो अमेरिका है और यहाँ पर आपका SCO में जो मुख्य देश है वो रशिया, चाइना और भारत है। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि ये दोनों पावर्स अपने फाउंडेशन को कैसे लेकर आपकी आगे बढ़ रही हैं और इकोनॉमी और मिलिट्री पर किस तरीके से आपकी चर्चा करती जा रही हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहले NATO के साथ। जैसा मैंने आपको बताया, NATO का full form North Atlantic Treaty Organization है। तो इसकी स्थापना 1949 अप्रैल में वॉशिंगटन ट्रीटी के माध्यम से आपकी की गई और इसमें सबसे पहले मुख्य देश अमेरिका, कनाडा और सेवरल वेस्टर्न यूरोपियन आपके कंट्रीज थे और सोवियत यूनियन के विरोध में कोल्ड वॉर के एरा में इनका एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। NATO में अभी प्रेजेंटली टोटल 31 कंट्रीज हैं, जिसमें Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherland, Norway, Portugal, UK और आपके अमेरिका आते हैं। अभी इसमें हाल ही में फिनलैंड आपका जुड़ा हुआ है और अब स्वीडन को भी टर्की और फिनलैंड के माध्यम से अनुमति दे दी गई है कि ये अपने NATO में एप्लीकेशन को मूव करें, जिससे कि थर्टी सेकेंड मेंबर स्वीडन आपका बन सके। तो लगभग इकतीस देश इसमें हैं, बत्तीसवां देश आपका स्वीडन होने वाला है। दो अमेरिकन कंट्रीज और बाकी की यूरोपियन कंट्रीज इसमें आपकी शामिल हैं। NATO का अगर हम मुख्यालय देखें तो इनका हेडक्वार्टर आपके ब्रुसेल्स बेल्जियम में है और इनके एलाइड कमांड का ऑपरेशन का हेडक्वार्टर मॉन्स बेल्जियम में अवस्थित है। तो इस तरीके से वर्ल्ड के मैप पर जो है काफ़ी बड़ा मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन के रूप में NATO आपका है, जो कि अपने इसेंशियल और इंड्योरिंग पर्सन अपने जो पर्पस है इनका मेनली सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, इस पर आपका कार्य करता है। साथ ही साथ जो इसमें आपकी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, काफ़ी छोटे छोटे कंट्रीज़ इसमें भी हैं और हम जानते हैं कि यूरोप में अब तो ब्रिटेन आपका बाहर हो चुका है, बाकी कंट्रीज़ ज़्यादातर आपके NATO में जुड़ी हुई हैं। इस प्रकार से most forces remain under full national command and control until member countries agree to undertake NATO related task. NATO की सबसे खास बात यह है कि अगर किसी भी देश में सिविल वॉर या फिर इंटरनल कू होगा तो वहाँ पर NATO प्रोटेक्शन या फिर NATO की सेनाएं वहाँ पर नहीं जाएंगी। मान लेते हैं कोई देश NATO का है, जैसे कि फॉर एग्जांपल फिनलैंड, फिनलैंड के ऊपर अगर रशिया हमला करता है तो उसको NATO के ऊपर हमला आपका माना जाएगा और उसमें NATO की इन्वॉल्वमेंट आपकी हो जाएगी। लेकिन किसी भी देश में, किसी भी NATO देश में अगर आपका सिविल वॉर है या फिर इंटरनल कू है तो उस पर NATO कोई भी अपने तरह से हम कह सकते हैं कि जिम्मेदारी नहीं लेगा। वहीं पर NATO को NATO के मेंबर्स के द्वारा इनको फंड किया जाता है और NATO का जो थ्री फोर्थ इकोनॉमी है, फाइनेंशियल बजट है, उसको अमेरिका आपका देखता है, क्योंकि इसमें अमेरिका सबसे बड़ा पार्टनर है। अब बात करते हैं SCO की। तो SCO की स्थापना वैसे तो 1996 में आती है। क्यों आती है? क्योंकि इसको पहले शंघाई फाइव के नाम से जाना जाता था। रशिया, चाइना और कुछ अदर्स जो Central Asia की कंट्रीज हैं उनके बीच बॉर्डर डिमार्केशन करने के लिए शंघाई फाइव की स्थापना की गई थी। फिर जब इसमें धीरे धीरे पांच देशों के बाद छठा सातवां देश आते गए तो इसका नाम दे दिया गया SCO, अर्थात Shanghai Cooperation Organization. और इस प्रकार से इस रीजनल इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना वर्ष 2001 में हुई। NATO अगर आप देखोगे तो वो 1949 में आता है और SCO आपका 2001 में आता है, यानी कि इनके बीच में आपका लगभग 52 इयर्स का गैप आपका चलता है। क्यों ऐसा है? क्योंकि जब कोल्ड वॉर का एरा था तो उसमें 1949 में इनकी स्थापना हुई और कोल्ड वॉर आपका नाइनटीन नाइन्टीज़ तक चला। क्यों? क्योंकि जब तक क्योंकि नाइन्टीज़ के दौर में सोवियत यूनियन का विघटन हो गया चौदह बड़े देशों में। इस प्रकार से जो सोवियत यूनियन था तो पूरा आपका टूट गया और जो अमेरिका चाहता था वही आपका हुआ। रशियन इकोनॉमी आपकी पूरी कोलैप्स हो गई और फिर 11 साल के बाद 2001 में शंघाई का आपका उद्भव हुआ। तो ये एक प्रकार का political, economic, international security, defence matter पर बना हुआ यूरेशिया का एक संगठन है। वहीं पर NATO पूरे तरीके से एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है और ये तो आपके सभी मुद्दे को देखता है जिससे कि वो अपने जियोग्राफिक कवरेज पॉपुलेशन के साथ इकोनॉमिक और मिलिट्री डेवलपमेंट को आपका तेजी से आगे ले जा पाएँ। अगर हम इनकी स्ट्रेंथ की बात करें तो SCO encompasses 60% of the Eurasian area and 40% of the global population. इनकी कंबाइंड जीडीपी वर्ल्ड की आपकी लगभग 20% से अधिक की है। इनका मेन गोल यही है कि पॉलिटिक्स, सिक्योरिटी, इकोनॉमिक्स और कल्चर को ये प्रमोट करें, सभी देशों के बीच आपका कोऑपरेशन को ले आएं। इनका परमानेंट सेक्रेटेरिएट चाइना के बीजिंग में है और चाइना में एक उनका शहर है शंघाई, तो उसी के नाम से इसका नाम Shanghai Cooperation Organization रखा गया है। वर्ष 2007 9 जून को एक साथ भारत और पाकिस्तान इसके आपके परमानेंट मेंबर बने। पाकिस्तान चाइना के सहयोग से बना, भारत रशिया के सहयोग से इसमें आपका आया। और वर्ष 2023 में सबसे नया और नौवां इसका मेंबर के रूप में ईरान ने इसमें आपकी एंट्री ले ली है। इसमें ऑब्जर्वर और डायलॉग पार्टनर्स भी आपके हैं जो कि इसके प्रोसीडिंग्स में आपके भाग लेते हैं। तो टोटल 9 कंट्रीज कौन-कौन सी हैं? China, Bharat, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Uzbekistan और आपके तजाकिस्तान है। इसीलिए इसको यूरेशियन कंट्री का ग्रुप कहा जाता है। अगर इनकी सिग्निफिकेंस देखें तो पहला आपका सिक्योरिटी में, सिक्योरिटी के लिए इनके द्वारा रैट्स की स्थापना की गई है जिसका फुल फॉर्म है रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर, जिसके माध्यम से जो इलीगल ड्रग्स वेपन्स की स्मगलिंग होती है उस पर रोक लगाई जा सके। मिलिट्री एक्टिविटीज़ में जैसे मिलिट्री कोऑपरेशन, इंटेलिजेंस शेयरिंग करना, काउंटर टेररिज्म एफर्ट लाना, यूनाइटेड नेशंस के मैंडेट को आपका एस्टेब्लिश करना, इस पर ये कार्य करते हैं। इकोनॉमिक कोऑपरेशन यही है कि जितने भी इनमें 9 कंट्रीज़ हैं और ऑब्जर्वर कंट्रीज़ हैं उन सभी को लेकर ये अपनी व्यवस्था बनाएं जिससे कि इनकी जीडीपी आपकी और भी बढ़ती जाए। इसी के साथ कल्चरल कोऑपरेशन में देखें तो डाइवर्स नेशन है और अलग-अलग वहाँ पे कल्चर्स होते हैं जिसके माध्यम से कल्चरली हम पीपल टू पीपल एक्सचेंज को कर सकें। तो अगर हम दोनों की स्ट्रेंथ की बात करें तो दोनों ही ऑर्गेनाइजेशन बेहतर हैं, अच्छी हैं। जो SCO वहाँ पर डाइवर्सिटी है, सिर्फ मिलिट्री नहीं है बल्कि ये अपनी इकोनॉमी पर भी जोर देते हैं, तो ये प्लस पॉइंट आपके SCO का हो जाता है। आप सभी डिफेंस स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें और हमारे इस SSB Interview ऑनलाइन के कोर्सेज में इनरोल होकर अपनी तैयारी बेहतर करें, वॉरियर 10 कोड का यूज़ कर लें। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।